Welcome to fantasy council football. Match है England vs Ukraine का, काफ़ी ज़्यादा कमाने वाला मैच है। रीज़न बताता हूँ आपको, क्योंकि इंग्लैंड की टीम काफ़ी ज़्यादा मजबूत है, एक से एक सुपरस्टार्स इंग्लैंड के पास है। वहीं अगर बात करूँ यूक्रेन की तो थोड़ी सी आपको कमज़ोर नज़र आएगी पेपर्स पे एज़ कंपेयर टू इंग्लैंड। तो वहाँ पर हमें फ़ायदा मिलने वाला है, क्योंकि हमें पता होगा कि हमें कौन से प्लेयर कौन सी टीम के ज़्यादा लेने हैं, कौन से डिफेंडर लेने हैं, कौन से फॉरवर्ड, कौन से मिडफील्डर। तो इस चीज़ का हम फ़ायदा उठाएंगे। साथ ही मैं आपको इसमें एक हज़ार रुपये जीतने का मौका देने वाला हूँ। कुछ नहीं करना, आपको पूरी वीडियो देखनी है और दो आसान से सवालों के आपको देने आंसर और हज़ार रुपये आपके हो जाएंगे। मुझे नहीं लगता कि इतना ज़्यादा आसान आपको कोई अपॉर्चुनिटी मिलने वाली है। फैंटेसी से तो आप कमाओगे, प्लस आप यहाँ से भी कमा सकते हो और इस मैच में इंग्लैंड जीतेगा और आपको पता है आप वहाँ से भी कमा सकते हो। तो करते हैं शुरुआत। लाइक कर देना, सब्सक्राइब कर देना, बेल आइकन को प्रेस, लाइक कमेंट शेयर और जो मन करे वो करना, क्योंकि मैच है बहुत आसान। telegram channel जरूर ज्वाइन कर लो, क्योंकि दुनिया भर के मैचेस चल ही रहे हैं, आप देखते रहते होगे। अगर आपने ज्वाइन कर रखा है तो आपको पता होगा कि कितने सारे मैचेस हो रहे हैं, चाहे वो Euro Cup Qualifiers के हों, अब ला लीगा और इंडियन सुपर लीग भी स्टार्ट होने वाली है जो अपनी इंडिया की है, बड़ा मज़ा आएगा। और साथ ही इंडिया लेबनान का भी मैच है हाल फिलहाल भी कहीं पे। कहाँ पर खेलना है, MyMaster11, डिस्क्रिप्शन में लिंक है, डाउनलोड कर लेना। डेली मैं चीज़ बताऊंगा वो अच्छा नहीं लगता, बट मैं फिर भी आपके लिए रिपीट कर देता हूँ, रिपीट टेलीकास्ट। देखो, अगर आप MyMaster11 पर खेलते हो तो आपको सेम कॉन्टेस्ट पड़ेगा, हेड टू हेड की बात कर रहा हूँ मैं, पाँच सौ पंद्रह का। और अगर आप किसी बड़े ऐप पर खेलते हो जो आपसे ज़्यादा कमीशन चार्ज कर रहा है, आपसे पाँच सौ पचहत्तर रुपये और साठ रुपये का आपका प्रॉफिट हो बचेगा। हारोगे तब भी बचेगा, जीतोगे तो एक्स्ट्रा आपके पास आएगा ही आएगा। तो चूज़ वाइजली और MyMaster11 download करो। फ्री गिव अवे रहते हैं, गाड़ियाँ बांट रहे हैं यार ये लोग, मतलब बड़ी बड़ी गाड़ियाँ, मतलब कौन से ऐप देता है, कौन, कोई कोई भी नहीं देने का। सिर्फ MyMaster11 आपको गाड़ियाँ भी देगा, पैसे भी देगा और सबसे कम कमीशन भी अगर कोई चार्ज कर रहा है तो वो भी MyMaster11 है। और साथ ही जीएसटी भी आपको यहाँ पर नहीं देना है। सबसे बड़ा प्लस पॉइंट तो यही है, मैं क्या जीएसटी वाला सबसे मेन तो वही है। चलो अब बात करते हैं प्लेइंग इलेवन में आपको कौन कौन कहाँ पे नजर आने वाला है। अगर मैं बात करूँ यूक्रेन की तो आपको पहले शुरुआत करते हैं यूक्रेन से। फॉर्मेशन में देख लेते हैं एक बार, तीन तीन चार, यानी कि तीन फॉरवर्ड के प्लेयर नजर आएंगे जो कि ये तीनों हैं, मिडफील्डर्स नजर आएंगे तीन, और उसके बाद चार डिफेंडर और एक रहने वाला गोलची। स्टार्ट करते हैं पहले वैनदत्त, विक्टर और एंड्रियो आपको नजर आएंगे। तो मैं अगर मैं बताऊं आपको कि आपको किस पर ज़्यादा भरोसा करना है, अगर आप ग्रैंड लीग खेल रहे हैं तो विक्टर आपके लिए एक काफ़ी अच्छा चॉइस हो सकता है। रीज़न भी देखो, उम्मीद तो बहुत कम है कि इस वाले मैच में कुछ उलटफेर हो जाए और यूक्रेन जीत जाए और इंग्लैंड हार जाए, तो मुझे सबसे का, काफ़ी कम चांसेस लग रहे हैं उस चीज़ के। तो अगर हो जाएगा तो विक्टर और इनका जो सुपरस्टार है यूक्रेन का जेंचको, जो आर्सेनल के लिए खेलता है, मतलब आर्सेनल एक काफ़ी बड़ा क्लब है अगर आप जानते हैं इंग्लिश प्रीमियर लीग में, तो आर्सेनल के लिए खेलता है वो। तो उससे मैं अपनी टीम में रखेंगे इसको। देखो इतने बड़े क्लब से खेल रहा है तो कुछ उन्होंने देख के ही लिया होगा और अच्छे खासे पॉइंट्स ही हमें दे देगा। ये डीटी का पार्ट रहेगा हर हालात में, चाहे कुछ भी रहे, ये डीटी का पार्ट आपको नजर आएगा। साथ ही आपको नजर आएगा तारस और फिर सरजी, तो ये तीनों नज़र आएंगे। उसमें सबसे इंपॉर्टेंट आपके लिए जो आप ग्रैंड लीग और स्मॉल लीग के लिए वो है जेंचको, तो उसको अपनी टीम में उठाकर डाल देना बिना किसी सोचे समझे, कुछ नहीं सोचना, उठाकर टीम में। कैरिस्तोव नज़र आएगा आपको डिफेंस में, एलिया, यूखिम और वितैली, तो ये चारों मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि आप इनके डिफेंस को ना ही लो तो ही ज़्यादा बेटर है। किसी ग्रैंड लीग में आप ट्राई कर सकते हो इनके एक आध डिफेंडर को, चाहे वो क्रेस्तोव हो गया, क्योंकि रीज़न भी देखो गोल होंगे इंग्लैंड की तरफ से और इंग्लैंड काफ़ी ज़्यादा गोल करेगा उस वाले मैच में। जब ज़्यादा गोल करेगा तो जो भी डिफेंस का बंदा होता है उसके माइनस टू होते हैं अगर वो बॉल के आसपास नज़र आता है। सपोज करो इस बंदे के पास बॉल है, यानी कि यहाँ पे एक प्लेयर है उसके पास बॉल है और यहाँ पर हैरी केन आता है और उसने उससे बॉल छीन कर गोल कर दिया, तो उससे क्या होगा, हैरी केन को तो मिलेंगे गोल के पॉइंट्स, बस इस बंदे के जो भी यहाँ का डिफेंस का प्लेयर होगा उसके माइनस टू हो जाएंगे, साथ ही गोलकीपर के भी माइनस टू हो जाएंगे। और फिर उस प्लेयर को, मतलब उस प्लेयर के उस पूरी टीम के डिफेंडर्स को क्लीन शीट के बीस बीस पॉइंट नहीं मिले। क्लीन शीट के बीस पॉइंट जब मिलते हैं जब जीरो गोल रहे। तो उस चीज़ का आपको ध्यान रखना है कि आपको कौन सा डिफेंडर या फॉरवर्ड मिडफील्डर आपको कौन से और किस सिचुएशन में आपको लेना है। तो कोशिश करो कि यूक्रेन के आप डिफेंडर को ज़्यादा से ज़्यादा छोड़ के चलो, इंग्लैंड के डिफेंडर्स हम अपनी टीम में लेंगे ताकि हमें क्लीन शीट के पॉइंट्स दें और हमें टैकल, इंटरसेप्शन, पासेस अच्छे खासे पॉइंट्स हमें दे दें। लूनिन इनका गोल चाहिए। अब ज़रा सुपरस्टार से सजी हुई टीम पे आते हैं और उसी के साथ मैं मेरा पहला क्वेश्चन मैं आप पे दा, दाग देता हूँ कि हैरी केन कितने पॉइंट्स देने वाला है, कितने पॉइंट्स देगा आपको। आपके पास रहेगा दो ऑप्शन रहेंगे, या तो अगर आपको लगता है गोल करेगा तो आप मान के चलो इक्यावन, और अगर आपको लगता है कि गोल नहीं करेगा और लगता है ये असिस्ट करने वाला है तो आप मान के चलो थर्टी एट। तो ये मेरा आंसर है, आप अपने अकॉर्डिंग आंसर दे दे, दे देना डिस्क्रिप्शन में, कमेंट सेक्शन में जाकर आपको ये अपने आंसर देने, ठीक है। अगला है मैकरस रशफोर्ड और बुकायो साका। ये टीम अपने गोल्डन ईरा में आ चुकी है इंग्लैंड की। अब देखो मतलब Harry Kane, Marcus Rashford, Bukayo Saka, Phil Foden, Jack Grealish, मतलब ये सब हैं। और साथ ही अब Jude Bellingham, Trent Alexander Arnold, मतलब आप नाम गिनते रहो, एक से एक सुपरस्टार अगर किसी टीम के पास है तो इंग्लैंड की टीम में इस टाइम मुझे लगता है प्रबल दावेदार जो अगले वर्ल्ड कप के लिए होगी वो इंग्लैंड होगा। और यूरो कप में भी आपको इंग्लैंड का नज़र मतलब जीतने के लिए मेन कंटेंडर अगर कोई होने वाला है तो या तो या इंग्लैंड है या फ्रांस, इन दोनों में से कोई इस बार भी यूरो कप लेके जरूर जाएगा। और हो सकता है इन दोनों का फाइनल भी हो जाए। जूड बेलिंगम इतना ज़बरदस्त खेल दिखा रहा है रियल मैड्रिड के लिए, अभी चार पाँच मैच में इसने पाँच छः गोल दाग दाग दिए हैं। डेक्लन राइस और जॉर्डन हेंडरसन आप देख रहे हो, Grealish, Foden, Trent Alexander Arnold, ये प्लेयर्स टीम मतलब बेंच स्ट्रेंथ है। अगर ये किसी और टीम में होंगे ना तो ये प्लेइंग इलेवन का हिस्सा हिस्सा होंगे, इतनी ज़्यादा इनकी स्ट्रेंथ है। तो अगर मैं कहूँ आपसे, देखो Jude Bellingham, Harry Kane, Marcus Rashford, Bukayo Saka, ये चारों आपकी टीम में स्मॉल लीग में तो होने चाहिए। आप ग्रैंड लीग में मैकरस रशफोर्ड को ड्रॉप करके आप ट्राई कर सकते हो डेक्लन राइस के लिए, और या बुकायो साका को छोड़ के आप जॉर्डन हेंडरसन के लिए भी जा सकते हो अपने किसी किसी कॉम्बिनेशन में। ज़्यादा मंगलबाजी आपको करने की ज़रूरत है नहीं। हमें डिफेंस के प्लेयर लेना है इंग्लैंड के। देखो बेन, हैरी मैगवायर, गुई और काइल वॉकर, देखो ये चारों हैं। और सोचो जॉन स्टोन्स भी बाहर बिठा रखा है, एक से एक मतलब समझ रहे हो, एक से एक सुपरस्टार टाइम है इंग्लैंड के पास। तो डिफेंस अगर मैं बताऊँ आपको तो आप काइल वॉकर के लिए जाना, हैरी मैगवायर और बेन चिलवेल, ये तीनों ऑप्शन आपके लिए काफ़ी ज़्यादा सूटेबल रहेंगे। और चाहो तो आप किसी कॉम्बिनेशन में बेन चिलवेल की प्लेस पर आप गुई के लिए चले जाना, तो ये आपके लिए बहुत ज़्यादा आसान हो जाएगा। और जो इनका गोलची है वो है पिकफोर्ड, फोर्ड किसी और के लगे गलती से, कोई नहीं। आओ हाल ही फॉर्म पर नज़र डालते हैं इंग्लैंड का कैसे चल रहा है। नॉर्थ मैसेडोनिया की सही पिटाई करिए सात जीरो से, मतलब समझ रहे हो अभी पिछला मैच भी जब हुआ था स्पेन वाला मैच कल हुआ है, उसमें भी स्पेन ने सात एक से हराया। हैरी केन ने दो, बुकायो साका दो, मैकरस रशफोर्ड एक और फिलिप्स ने भी इस मैच में एक गोल करा। माल्टा को चार जीरो से हराया, उसमें एक ओन गोल हुआ, ट्रेंट ट्रेंट अलेक्जेंडर आर्नोल्ड ने गोल करा, हैरी केन और विल्सन ने भी इस मैच में एक गोल किया। यूक्रेन को अभी जो उससे पिछला मैच हुआ था, मतलब यूक्रेन और इंग्लैंड का जो फर्स्ट लेग का मैच था, उसमें दो जीरो से हराया, उसमें हैरी केन और बुकायो साका ने गोल करे थे। इटली को, जो काफ़ी मजबूत टीम है इटली, हाँ पिछले एक दो वर्ल्ड कप से बाहर बाहर है, मतलब अच्छा नहीं खेल रहा है इटली, पता नहीं क्या हो गया इटली को। दो एक से हराया, उसमें डेक्लन राइस और हैरी केन ने गोल करा।
फ्रांस से वर्ल्ड कप के क्वार्टर फाइनल्स में हारा था, अगर आपको याद हो हैरी केन पेनल्टी मिस कर गया तो उसी वजह से हारा था। एक पेनल्टी स्कोर कर दी थी और एक पेनल्टी हैरी केन मिस कर गया था। फॉर्म ज़बरदस्त है, जो हारा था फ्रांस से हारा था, कोई छोटी मोटी टीम है नहीं फ्रांस, वर्ल्ड कप फाइनल तक गई थी और पिछले बार तो चैंपियन भी थी। बाकी आप देखो हैरी केन ऑलमोस्ट हर मैच में गोल कर रहा है, यहाँ भी यहाँ भी, इधर भी गोल करे हैं, इधर भी गोल करे हैं, इधर भी गोल करे हैं और इधर भी। तो पिछले पांच मैच जो इंग्लैंड के लिए खेले हैं, पांचों मैच में हैरी केन ने गोल करे हैं और इस वाले मैच में भी हैरी केन हो सकता है गोल कर, कर ही देगा। मतलब बहुत ज़्यादा चांसेस है कि हैरी केन हो गया, बुकायो साका, जूडे बेलिंगम, मुझे चांसेस ज़्यादा उसको लग रहा है कि वो इस मैच में गोल करेगा। माल्टा को एक जीरो से हराया यूक्रेन ने, उसमें क्राइंजॉव ने गोल करा। नॉर्थ मैसेडोनिया को तीन दो से हराया, उसमें ज़बरैनी, कोनोल्पिया और स्क्रायनोविक ने गोल करे हैं। जर्मनी जैसी काफ़ी मजबूत टीम को तीन तीन पर रोकना भी एक बहुत बड़ी बात है यूक्रेन के लिए। इंग्लैंड से दो जीरो से हारा था, वो मैंने आपको बता दिया है, और स्कॉटलैंड को ज़ीरो ज़ीरो से ड्रॉ खेला। तो जीता किससे? माल्टा से, नॉर्थ मैसेडोनिया से, जर्मनी ऐसी टीम से ड्रॉ खेला है और स्कॉटलैंड से ड्रॉ खेला है, बट इंग्लैंड से हारा था। तो लास्ट मैच जो जॉन से भी हारा यूक्रेन, वो किससे हारा है? इंग्लैंड से, और ये वाला मैच भी इसका इंग्लैंड से ही फंस गया। रैंकिंग अगर हम देखें तो चौथे नंबर पर है इंग्लैंड, चौबीसवें नंबर पर आता है यूक्रेन। अब जरा ग्रुप पे एक बार नजर आ लेते हैं, Euro Cup Qualifiers वाले ग्रुप सी में है ये दोनों टीमें। इसमें आपको नजर आएगा इंग्लैंड जो चार मैच खेला है, चारों जीत गया है, अब पांच मैच खेलेगा और पांचों जीत जाएगा। सिंपल इक्वेशन है। यूक्रेन तीन मैच खेला है, दो जीता है, एक हारा, वो भी इंग्लैंड से। इटली देखो, इटली यहाँ भी फंसा हुआ है, दो मैच खेला है, एक हारा है और हारा भी इंग्लैंड से ही हारा है। जिलान के हालिया मतलब जो मैचेस हुए हैं एक बार उस पर नज़र डाल लेते हैं। ये रहा, यहाँ से देखते हैं। दो ज़ीरो से रहा था अभी, फिर उससे पहले चार ज़ीरो से रहा, ज़ीरो ज़ीरो से ड्रॉ खेला है, एक एक से ड्रॉ और फिर एक ज़ीरो से रहा। तो मतलब पिछले अगर मैं पाँच छः मैचेस की बात करूँ तो ऑलमोस्ट हर मैच में चार मैच जीता है इंग्लैंड और एक मैच यूक्रेन जो मतलब ड्रॉ हुआ, यूक्रेन तो जीता है नहीं। छः मैच इंग्लैंड है, दो ड्रॉ है और एक मैच जो हारा था उस चीज़ को भी जमाना हो गया। की प्लेयर्स की तरफ आ गए हैं। ये प्लेयर्स आपको अपने अलग अलग ग्रैंड लीग कॉम्बिनेशन में ट्राई करने हैं, तो और ये प्लेयर्स आपको ड्रीम टीम में मिलेंगे मिलेंगे।
पहला है हैरी केन। देखो ऑब्वियस चॉइस है, मैंने आपको बता दिया ऑलमोस्ट हर मैच में गोल कर रहा है, तो इस वाले मैच में भी हैरी केन से हम पूरी उम्मीद रखेंगे। अगला बुकायो साका, जिस फॉर्म में बंदा चल रहा है ना, आप इसके स्टैट्स देखो एक बार, एक सौ चौरासी मैच खेला आर्सेनल के लिए, चालीस गोल बयालीस असिस्ट, और ये वाला सीजन काफ़ी अच्छा जा, जा रहा है बुकायो साका का। अभी शुरुआत हुई है नए सीजन की और उसमें इसने काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस दिखाई है। जूडे बेलिंगम, इसकी क्या ही बात करें इस बंदे की, इसने जब से रियल मैड्रिड ज्वाइन करी है चार मैच खेला है, पाँच गोल है और एक असिस्ट है। मतलब समझ लो चार मैच में छः बार इसने गोल में पूर्ण योगदान दिया है, तो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट प्लेयर है मेरी स्मॉल लीग के लिए। मार्कस रैशफोर्ड, यार ये भी, ये सब प्लेयर्स हैं जो मैंने अभी आपको इंग्लैंड के प्लेयर्स बताए हैं ना, ये सब वो प्लेयर्स हैं जो फॉरवर्ड में एक रियल मैड्रिड के लिए खेल रहा है, एक बायर्न म्यूनिख के लिए फॉरवर्ड है, एक मैनचेस्टर यूनाइटेड के लिए, एक आर्सेनल के लिए। जो गोल स्कोरर है वो चारों के चारों इंग्लैंड के हैं। अगला है जिंच को, अगर सपोज उधर से गोल होने के चांसेस बनते हैं तो ये जिंच को, ये डी टी का पार्ट आपको नजर आएगा, ये आएगा चाहे कुछ भी हो जाए, तो इसलिए इसको टीम में रख लेना। कैप्टन और हैरी केन, बेलिंगम, बुकायो साका, इन तीनों को आपको ट्राई करना है अपने ग्रैंड लीग में, तीनों को करना है क्योंकि इन तीनों में से गोल आएंगे, प्लस असिस्ट भी इन तीनों में से ही आएगा। अगला क्वेश्चन है मेरा कि मैच का पहला असिस्ट कौन करेगा, तो याद कर लो पहला असिस्ट कौन करने वाला है। मुझे लगता है बुकायो साका असिस्ट करेगा, बाकी जो आपको लगे आप लिख देना। वीसी मार्कस रैशफोर्ड, जॉर्डन हेंडरसन को भी कर देना, और काइल वॉकर भी एक अच्छा वीसी ऑप्शन हो सकता है। रीज़न भी, और क्लीन शीट के पॉइंट्स मिलेंगे मिलेंगे इसको बीस, मुझे नहीं लगता कि यूक्रेन गोल करेगा, तो बीस पॉइंट इसके ऐसे हो गए, प्लस सपोज इन्हें एक आध असिस्ट दे दिए तो बीस पॉइंट ऐसे हो गए, और पच्चीस से तीस पॉइंट ये पासेस, टैकल, इंटरसेप्शन वन से ये दे देगा। तो ये आपको पता है ग्रैंड लीग का वीसी तक ये बन सकता है काइल वॉकर। ऐसे ही कुछ जॉर्डन हेंडरसन और मार्कस रैशफोर्ड तो गोल भी कर सकता है, पूरे चांसेस के पास रहेगा। स्मॉल लीग की टीम आइए, पहले तो फॉरवर्ड में Harry Kane, Rashford, Bukayo Saka ले लो और जूडे बेलिंगम ले लो, सबको ले लिया। फिर आओ डिफेंस पे काइल वॉकर, बेन चिलवेल और हैरी मैगवायर, ये प्लेयर हो गए हमारे ख़त्म इंग्लैंड के। अब देखते हैं यूक्रेन के प्लेयर्स कौन कौन से इंपॉर्टेंट हैं। यार मैंने को ले लिया, स्टेपन को ले लो, जेंच को ले लो, ट्रूबिन जो इनका गोल चाहिए इसको भी उठा के मेरी टीम में डाल दो। अब देखो क्या होगा, देखो ये तीन प्लेयर्स आपको मिला के साठ पॉइंट दे जाएंगे, प्लस प्लस मतलब ये क्लीन शीट के पॉइंट होता है मैंने आपको, ये चार प्लेयर आपको इनमें से दो दो तीन तीन गोल आएंगे इनमें से, इन तीनों के जो तीनों गोल होंगे वो इन चारों में से आएंगे। तो ये हो गया, ये हो गया, मतलब आपकी ग्रैंड लीग काफ़ी आराम से निकल जाएगी। तो उसके लिए टीम देख लो अच्छे से। सी हैरी केन है, वीसी मैंने बेलिंगम बेलिंगम को करा है। तो ये थी मेरी स्मॉल लीग की टीम। बाकी अगर एक चेंजेस हो तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है telegram channel का, ज्वाइन कर लो और मिलते हैं मैच के टाइम पे।